आज के वीडियो में हम बात करेंगे उन सब्जियों के बारे में जिन्हें आप अपने होम गार्डन में 12 महीने उगा सकते हैं। इन सब्जियों के बीज को लगाने के लिए किसी भी फिक्स सीजन की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए आप इन्हें कभी भी अपने किचन गार्डन या फिर होम गार्डन में लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस वीडियो में हम कुछ ऐसी सब्जियों के बारे में बात करेंगे जिन्हें आप कभी भी जब भी आपका मन करे तब आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, गार्डन में उगाई गई सब्जियां बाजार से लाई गई सब्जियों से ज़्यादा फ्रेश और पौष्टिक होती हैं, साथ में ये केमिकल फ्री भी होती हैं। तो यदि आप Gardening करते हैं तो आज की यह लिस्ट जिसमें हम उन सब्जियों के बारे में बात करेंगे जिन्हें आप साल भर अपने गार्डन में लगा सकते हैं, वह बड़े काम की होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि वह कौन सी सब्जियां हैं जिन्हें हम साल भर उगा सकते हैं। दोस्तों उन सब्जियों के नाम जानने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। शुरुआत करते हैं बैगन से, जिसे ब्रिंजल या एग प्लांट भी कहा जाता है। वैसे तो इसकी ढेर सारी वैरायटियां होती हैं, लेकिन हरे और ब्लैक बैगन काफ़ी ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। और आपको जानकर खुशी होगी कि आप बैगन को साल के 12 महीने किसी भी मौसम में उगा सकते हैं। बैगन लगाने के लिए 12 बाई 12 इंच या इससे अधिक साइज के गमले को आपको लेना है। बैगन को बीजों से उगाया जाता है और बैगन उगाने के लिए इसके बीज से पौधे तैयार करने पड़ते हैं। पौधे तैयार होने के 20 से 25 दिन बाद आप पौधों को किसी भी बड़े गमले या ग्रो बैग में लगा दीजिए। इसे धूप वाली जगह पर रख दीजिए क्योंकि बैगन को डायरेक्ट सनलाइट पसंद होता है। पौधों को लगाने के लगभग 45 से 50 दिन बाद इनमें फूल आने लगते हैं और 60 से 70 दिन बाद आपको बैगन तोड़ने को भी मिलने लगेंगे। बैगन का पौधा ज़्यादा से ज़्यादा 6 से 8 महीने तक चलता है। कुछ पौधे एक साल भी चल सकते हैं। जब आपका बैगन का पौधा 4 महीने का हो जाए तो आपको फिर से नए पौधे लगा देने हैं ताकि आपको अपने गार्डन से साल भर बैगन तोड़ने को मिलते रहें। बैगन को आपको धूप वाली जगह पर रखना है और समय-समय पर पानी देते रहना है। बैगन को पानी बहुत पसंद होता है, लेकिन ओवर वाटरिंग कभी ना करें। जब भी आपको लगे कि आपके ग्रो बैग या गमले के ऊपर की मिट्टी सूख गई है तभी आपको बैगन के पौधे को पानी देना है। इसके साथ ही आप अपने बैगन के पौधे में हर महीने बदल बदल कर ऑर्गेनिक खाद जैसे कि वर्मी कंपोस्ट या फिर गाय के गोबर की खाद डालेंगे तो आपको 12 महीने अपने गार्डन से ढेर सारे बैगन तोड़ने को मिलते रहेंगे।
इसके बाद दोस्तों दूसरी हमारी सब्जी है टमाटर, जिसे आप साल के 12 महीनों अपने टेरेस गार्डन या होम गार्डन में उगा सकते हैं। टमाटर को उगाने के लिए पहले इसके बीज से पौधे तैयार कर लीजिए। इसके बाद आप इन्हें किसी भी 12 बाई 12 इंच या इससे बड़े साइज के गमले या ग्रो बैग में लगा दीजिए। टमाटर लगाने के लगभग 50 से 60 दिन बाद आपको टमाटर तोड़ने को मिलने लगेंगे। एक बात का विशेष ध्यान रखें कि टमाटर को बहुत ज़्यादा गर्मी पसंद नहीं होती, तो जब टेम्परेचर 35 डिग्री के ऊपर चला जाता है तो उस समय आपको टमाटर के पौधों को ठंडी जगह पर रखना है। जहां पर शेड वाला एरिया हो वहां पर टमाटर के पौधों को रख दीजिए, वरना बहुत ज़्यादा गर्मी होने पर टमाटर के पौधों में फूल तो आएंगे लेकिन फल नहीं बन पाएंगे। ऐसी कंडीशन आने पर आपको टमाटर के पौधों को हटा देना है और नए पौधे लगा दीजिए, जिससे आने वाले सीजन में आपको ढेर सारे टमाटर हार्वेस्ट करने को मिलेंगे। तो यदि आपने अभी तक अपने होम गार्डन में टमाटर नहीं लगाए हैं तो टमाटर को ज़रूर अपने गार्डन में लगाएं। टमाटर का पौधा बहुत ही आसानी से उग जाता है और इसे बहुत ज़्यादा किसी तरह की केयर की ज़रूरत भी नहीं होती। दोस्तों नेक्स्ट हमारी सब्जी है जिसे आप 12 महीने उगा सकते हैं, वह है फ्रेंच बीन्स। फ्रेंच बीन्स को भी बीजों से उगाया जाता है और इसे लगाने के लिए आप 15 बाई 15 इंच या इससे अधिक साइज के ग्रो बैग लीजिए। इसमें आप फ्रेंच बीन्स के 3 से 4 बीज लगा सकते हैं। फ्रेंच बीन लगाने के लगभग 50 से 60 दिन बाद आपको तोड़ने को मिल, मिलने लगती है। फ्रेंच बीन्स खाने में तो स्वादिष्ट लगती ही है, साथ में यह पोषक तत्वों से भरपूर होती है। तो आप अपने होम गार्डन में 12 महीने कभी भी जब आपका मन हो फ्रेंच बीन्स लगा सकते हैं। इसके पौधे को आपको हर 4 महीने में लगाना है, मतलब यदि आप हर 4 महीने में फ्रेंच बीन्स के बीज को अलग-अलग गमले में लगाते जाएंगे तो आपको साल भर फ्रेंच बीन्स तोड़ने को मिलती रहेगी। साथ में इनके गमलों को आपको खुली धूप में रखना होगा, क्योंकि फ्रेंच बीन्स को धूप पसंद होती है। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि आप इसे गर्मियों में लगा रहे हैं तो आपको इसे शेडी एरिया में लगाना होगा। दोस्तों अगली हमारी सब्जी है मिर्ची, जिसे आप साल भर उगा सकते हैं। मिर्च जिसे चिली भी कहा जाता है, जो कि बीजों से उगाई जाती है। मिर्च को उगाने के लिए गर्म माहौल ठीक होता है, लेकिन आप चाहें तो सर्दियों में भी मिर्च को उगा सकते हैं। मिर्च लगाने के लिए इसके बीज से पौधे तैयार किए जाते हैं और फिर इन पौधों को 20 से 25 दिन बाद जब पौधे बड़े हो जाते हैं तो किसी बड़े गमले में लगा दिया जाता है। मिर्च का पौधा भी आप एक बार लगा देंगे तो यह कम से कम 1 से 3 साल तक चल जाता है। तो यदि आप साल भर अपने होम गार्डन में मिर्च लेना चाहते हैं तो आप अभी मिर्च को अपने होम गार्डन में लगा दीजिए, इससे आपको साल भर मिर्च तोड़ने को मिलती रहेंगी। आपको ध्यान सिर्फ इस बात का रखना है कि मिर्च के गमले या ग्रो बैग में पानी नहीं रुकना चाहिए। यदि आपके गमले में पानी रुकेगा तो आपके मिर्च के पौधे में जो फूल आएंगे वह फल में कन्वर्ट नहीं होंगे और फूल झड़ जाएंगे। तो आप इस तरह की मिट्टी तैयार करें जिसमें पौधे में बराबर मात्रा में नमी बनी रहे और उसमें पानी भी ना रुके। पानी ज़्यादा रुकने पर इसकी जड़ें खराब हो जाती हैं और फिर मिर्च का पौधा ख़राब हो जाता है और उसमें मिर्च नहीं आती। तो अपने होम गार्डन में ढेर सारी मिर्च को तोड़ने के लिए आप अभी मिर्च का पौधा लगा दीजिए। मिर्च के पौधे को आप बदल बदल कर हर तीन से चार हफ्ते में ऑर्गेनिक खाद देते रहेंगे तो आपको साल भर ढेर सारी मिर्च जो है हार्वेस्ट करने को मिलती रहेंगी। सब्जियां लगाने के लिए गमले की मिट्टी कैसे बनाएं उसका वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है। आपके राइट साइड पर आई बटन शो हो रहा होगा, आप वहां पर क्लिक कर उसे देख सकते हैं, जिसमें हमने सब्जियां लगाने के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कैसे तैयार करें उसके बारे में डिटेल में डिस्कस किया है। दोस्तों, आपने खीरा तो ज़रूर खाया होगा और खीरा जो कि खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है और लोग इसे सैलेड के रूप में भी खाना पसंद करते हैं। खीरा या ककड़ी को आप अपने होम गार्डन में साल भर उगा सकते हैं। खीरा उगाना बहुत ही आसान है और इसे आप बेल वाली सब्जी के तौर पर उगा सकते हैं। तो यदि आपके बालकनी या छत पर जगह कम है तो आप खीरा को ज़रूर लगाएं। खीरा के बीज लगाने के 45 से 50 दिन बाद ही आपको खीरा तोड़ने को मिलने लगते हैं। खीरा को लगाने का सही समय वैसे तो गर्मी और बरसात का होता है, लेकिन यदि आपके एरिया में बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं पड़ती तो आप साल भर खीरे को अपने होम गार्डन में लगा सकते हैं। खीरा के साथ ही दोस्तों दूसरी हमारी सब्जी है बेल वाली लौकी, जिसे आप साल भर 12 महीनों अपने होम गार्डन में उगा सकते हैं। लौकी भी एक बेल वाली सब्जी है और आप 2 से 3 लौकी के पौधे लगाएंगे तो आपको ढेर सारी लौकी तोड़ने को मिलेगी। लौकी को लगाने के लिए आपको 15 बाई 15 या 18 बाई 18 इंच के गमले या ग्रो बैग की ज़रूरत होगी। आप लौकी के बीज को सीधे ही गमले में लगा सकते हैं या फिर इसके पौधे तैयार कर सकते हैं। लौकी के बीज लगाने के लगभग 50 से 60 दिन बाद आपको लौकी तोड़ने को मिलने लगेंगी और एक बार आप लौकी लगाएंगे तो इससे 3 से 4 महीने तक इसके पौधे चलते हैं। तो आप हर 2 से 3 महीने में लौकी के बीज को अपने होम गार्डन में किसी भी गमले में लगाते रहेंगे तो आपको साल भर लौकी की बेल से लौकियाँ तोड़ने को मिलती रहेंगी। लौकी के पौधे को आप खुली धूप में रख सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्मी होने पर आपके पौधे आपको पौधों को सुबह शाम पानी ज़रूर देना होगा ताकि वह तेज़ गर्मी को सहन कर सकें।
दोस्तों, अगली हमारी सब्जी है आयरन से भरपूर, जिसमें नाम आता है पालक का। पालक को भी आप अपने होम गार्डन में साल भर कभी भी उगा सकते हैं। मैंने पालक को बहुत ज़्यादा ठंड मतलब दिसंबर के महीने में और बहुत ज़्यादा गर्मी मतलब जून के महीने में भी उगाया है। पालक को घर में लगाना बड़ा ही आसान है और पालक के बीज लगाने के लगभग 35 से 40 दिन बाद आपको पालक की पहली पत्ती हार्वेस्ट करने को मिल जाएगी। तो आप अपने होम गार्डन में साल भर पालक को ज़रूर लगाएँ और इससे ढेर सारी पालक अपने खाने में इस्तेमाल करें। आप हर महीने अपने गार्डन में पालक के बीज लगा सकते हैं। ऐसा करने पर आपको साल भर अपने गार्डन से पालक तोड़ने को मिलती रहेगी। आप पालक के पत्ते को दो से तीन बार तोड़ सकते हैं, लेकिन तीन से चार बार पालक के पत्ते तोड़ लेने पर आपको पालक के नए बीज लगाने होंगे, क्योंकि फिर पुराने पौधे से अच्छे पत्ते नहीं आते। दोस्तों, भिंडी भी एक ऐसी सब्जी है जिसे आप 12 महीने उगा सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडे माहौल में भिंडी सही से ग्रो नहीं होती। तो तेज़ ठंड को छोड़ दें तो बाकी सारे समय जैसे गर्मी और बरसात के समय में बहुत अच्छी भिंडी को अपने होम गार्डन में उगाया जा सकता है। भिंडी के पौधे ज़्यादा जगह भी नहीं लेते और इन्हें फुल सनलाइट में उगाया जा सकता है। भिंडी का पौधा गर्मी में बहुत अच्छा ग्रो होता है। साथ में भिंडी को आप किसी भी छोटे गमले 12 बाई 12 इंच में इसके दो पौधे लगा दीजिए या फिर 15 बाई 15 इंच में आप इसके चार पौधों को भी लगा सकते हैं। आठ से दस भिंडी के पौधे आप लगा देंगे तो आपको तीन से चार महीने तक लगातार इससे भिंडी तोड़ने को मिलेगी। आप हर दूसरे से तीसरे महीने भिंडी को लगाते रहेंगे तो आपको साल भर अपने होम गार्डन से भिंडी जो है तोड़ने को मिलती रहेगी। अगली हमारी सब्जी है धनिया, जो कि एक मसाले के रूप में इस्तेमाल होती है और आप धनिया पत्ती का इस्तेमाल साल भर अपने खाने का जायका बढ़ाने के लिए करते होंगे, तो क्यों ना आप इसे अपनी छत पर ही टेरेस गार्डन पर उगा लें। धनिया को उगाना बहुत आसान होता है और इसे बहुत ज़्यादा ठंड या बहुत ज़्यादा गर्मी हर मौसम में उगाया जा सकता है। धनिया उगाने के लिए आपको इसके बीज लेने होंगे। बीज हमेशा अच्छी क्वालिटी के इस्तेमाल करें। बीजों को आपको मिट्टी के ऊपर बिखेर देना है और हल्की परत से ढक देना है। धनिया के बीज बोने के लगभग सात से दिन बाद धनिया के बीज जर्मिनेट हो जाते हैं और लगभग 35 से 40 दिन बाद आपको धनिया पत्ती तोड़ने को भी मिलने लगेगी। तो आप भी अपने किचन गार्डन में हर महीने एक या दो गमले में धनिया के बीजों को लगाते रहेंगे तो आपको ढेर सारी धनिया अपने किचन गार्डन से ही मिलती रहेगी और आपको बाज़ार से धनिया लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। धनिया उगाने के लिए बस इस बात का ध्यान रखें कि जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो धनिया को खुली धूप में उगाया जाता है और जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो इसे शेडी एरिया में आप उगा सकते हैं। धनिया को एक गमले में लगा दीजिए, हर महीने बदल बदल कर आप गमलों में धनिया को लगाते रहेंगे तो आपको ढेर सारी धनिया जो है अपने किचन गार्डन से ही हार्वेस्ट करने को मिलती रहेगी। बस एक बा, इस बात का ध्यान रखें कि गमले में पानी नहीं भरना चाहिए। धनिया को नमी युक्त मिट्टी पसंद होती है, लेकिन यदि आप ज़्यादा पानी गमले में रुकेगा तो आपकी धनिया ख़राब भी हो सकती है। धनिया के अलावा आप लाल भाजी, हरी भाजी जैसी दूसरी साग को भी अपने होम गार्डन में बारह महीनों लगा सकते हैं। यह सारी सब्जियां, पत्ते वाली सब्जियां किसी भी मौसम में अपने छत पर या फिर टेरेस गार्डन में बड़े आसानी से उगाई जा सकती हैं। दोस्तों, अगली हमारी सब्जी है जिसे आप होम गार्डन में बारह महीने उगा सकते हैं, वह है करेला। करेला किसी को तो बहुत पसंद होता है और कुछ लोग करेला खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। तो यदि आप अपनी सेहत से प्यार करते हैं और आपको करेला खाना पसंद है तो आप इसे साल के बारह महीने अपने होम गार्डन में लगा सकते हैं। करेला को इसके बीजों से लगाया जाता है। करेले की दो तरह की वैरायटी होती हैं, एक छोटा करेला और एक बड़ा करेला। आप अपनी पसंद के हिसाब से करेले के बीज को लेकर इसे 15 बाई 15 इंच या इससे बड़े गमले में लगा दीजिए। करेला लगाने के लगभग 45 से 50 दिन बाद इसमें फूल आने लगते हैं और लगभग 60 से 70 दिन में आपको करेला तोड़ने को भी मिलने लगता है। तो एक बार आप करेला के पौधे लगा देंगे तो आपको चार से छः महीने तक इससे करेले तोड़ने को मिलेंगे। आप हर तीन से चार महीने में करेले के नए पौधे लगाते जाइए, आपको साल भर अपने गार्डन से करेले तोड़ने को मिलते रहेंगे। करेले को खुली धूप पसंद होती है तो आप करेले के गमले को फुल सनलाइट में रख सकते हैं। साथ में बहुत ज़्यादा गर्मी होने पर आपको इसे सीढ़ी वाले एरिया में रखना होगा। करेले को भी बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है, इसलिए करेले के पौधे में हर महीने बदल बदल कर जैविक खाद दे दीजिए तो आपको ढेर सारे करेले तोड़ने को मिलते रहेंगे। दोस्तों, यह तो थी वह सब्जियां जो आप साल भर अपने किचन गार्डन में या फिर टेरेस गार्डन में उगा सकते हैं। इन सब्जियों को उगाना बहुत ही आसान है, तो आज से ही यदि आपने अपने गार्डन में इन सब्जियों को नहीं उगाया है तो आज से ही इन सब्जियों के बीज अपने गार्डन में लगा दीजिए और उन्हें अपने होम गार्डन में ज़रूर उगाएं ताकि आपको इससे ढेर सारी सब्जियां मिल पाएँ। यदि आपको भी कोई ऐसी सब्जी पता है जिसे साल भर उगाया जा सकता है और मैंने उसे अपने इस वीडियो में कवर नहीं किया है तो आप कमेंट्स में उसका नाम ज़रूर लिखें ताकि दूसरे लोगों को उसके बारे में पता चल पाए। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स कर ज़रूर बताएं। साथ में इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी Gardening.